Hello friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। और आज हम लोग जिस शेयर के बारे में डिस्कस करेंगे है good luck india का। और good luck india share के बारे में जो डिस्कस करेंगे उसका चार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे और इसका तो आप फंडामेंटल देख लेंगे और आने वाले समय में क्या प्राइस हो सकता है और क्या ये आगे और भी रिटर्न दे सकता है। तो जैसा आपको चार्ट पे अवेलेबल दिख रहा है कि अभी जो है देखा जाए तो एक सौ नौ रुपये से इसने लगातार एक सेशन दिखाया था, वहाँ से थ्री टाइम से ज़्यादा के रिटर्न इस कंपनी ने दिए थे एक महीने में। तो देखा जाए क्या वो चीज़ें रिपीट होंगी या नहीं होंगी, उस चीज़ को देखना है और प्लस इसका फंडामेंटल देखना है। तो ये सब देखने के पहले मैं चाहूँगा कि जो लोग नए हैं इस चैनल पे वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पे मिल जाए और उसका फ़ायदा आपको हो। तो चलिए डिस्कस करते हैं चार्ट पे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे दोस्तों इस आज के चार्ट में क्या खूबी है जिसकी वजह से मैं इसको डिस्कस कर रहा हूँ। तो उसको जानने के पहले हम लोग इसके चाल को थोड़ा सा एक साल के पहले चलते हैं और वहाँ देखते हैं कि इसका प्राइस हुआ कहाँ कहाँ था। थर्टी सेवन रुपीज़ के एक साल पहले देखा जाए तो थर्टी सेवन के आसपास था। और यदि पाँच साल का थोड़ा चार्ट पे पीछे चलते हैं ताकि हमें, और पाँच साल के चार्ट पर देखें तो उसमें एक हाई दिखता है हंड्रेड फोर्टी टू का। तो आप याद रखिए हंड्रेड फोर्टी टू का एक हाई था और उसके बाद लो देखा जाए कोविड के समय इसका लो था ट्वेंटी रुपीज़ का। तो दो चीज़ें आपको आइडेंटिफाई हो गई, एक तो आपको हाई मिल गया 142 और एक 20। अब बात कर लेते हैं एक साल के चार्ट पे दोस्तों। तो एक साल के चार्ट पे आए तो देखें तो यहाँ पर देखें कि ये 37 के आसपास चल रहा था लास्ट अक्टूबर में, 26 अक्टूबर के समय, और वहाँ से शेयर जो है देखिए नौ नवंबर में इसने जो है नवंबर के बाद देखिए 12 जनवरी तक इसने तिरासी के लेवल दिखाए थे, 83 के लेवल, यानी डबल से भी 100% से ज़्यादा का रिटर्न दिया था। और इस लेवल को कब तोड़ा था दोस्तों, तो इस लेवल को तोड़ा था फिर देखिए आपको अप्रैल 26 को। तो ये हाई बना था कब, 13 जन को, और उसके बाद तीन महीने का गैप लेने के बाद जो है इसने जो है इस लेवल को तोड़ा था। और तोड़ने के बाद क्या हुआ था दोस्तों देखिए, और यहाँ पर लो भी देखा जाए तो सिक्सटी रुपीज़ का था। तो यानी जो यहाँ पे लो हाई बना था, फिर यहाँ पर कॉन्सोलिडेट किया था और उसी कॉन्सोलिडेशन के आसपास इसने जो है लो बनाया था। लो बनाने के बाद फिर देखिए छब्बीस अप्रैल को इसने तोड़ा और ये जो है एक का हाई बनाया नब्बे का, उसके बाद एक हाई बना आपका हंड्रेड थर्टीन का। और हंड्रेड थर्टीन की बात करें तो इसमें भी काफ़ी समय मिला और हंड्रेड थर्टीन पर देखिए इसने जो है सेवन्थ मई से आपको बारह जुलाई तक दिखा, यानी दो महीने का कंसोलिडेशन रहा और उस पीरियड में आपका 94 का लोएस्ट पॉइंट रहा और उसके बाद से नीचे नहीं आया शेयर। और यहाँ से जर्नी शुरू होती है दोस्तों थ्री टाइम्स की, और यहाँ पे देखिए एक हाई लगा 332 का, और यदि क्लोजिंग बेसिस पे देखें तो यहाँ पे क्लोज हुआ था आपको थर्टीन सिक्सटी के पास क्लोजिंग बेसिस पे देखें तीन सौ सोलह रुपये के आसपास बंद हुआ था। सेकंड जो हाईएस्ट जिसका क्लोजिंग था वो था तीन सौ पंद्रह रुपये का, यानी तीन सौ पंद्रह रुपये और तीन सौ सोलह रुपये। अब चार्ट में बताया क्या है, देखिए यहाँ से जब इसने ड्रैग किया था फिर नीचे के लेवल देखे थे और 60 के आसपास, यानी इस लेवल के आसपास 60 बोलिए तो 50 के आसपास इसने जो है सपोर्ट लिया था। और क्लोजिंग बेसिस पर देखा जाए तो यहाँ पे दो सौ बासठ पे सपोर्ट मिला और फिर उसने हाई को टच तो किया, यहाँ पे क्या किया, टच किया आपका कब, फर्स्ट सितंबर को, बट इसमें जो है क्लोजिंग जो है नीचे के लेवल पे दिया और वहाँ से डिग्रेड होते होते लास्ट में देखिए क्लोजिंग जो आपको मिली वो 290 यानी 300 के नीचे मिला और फिर एक शेयर जो है फिर हाई लगाया तीन सौ बाईस रुपये का, बट क्लोजिंग नहीं मिला। समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ क्लोजिंग मिला 310 पे, यानी आपको एक क्लोजिंग यहाँ मिला था 318 का, वो अभी उसके ऊपर क्लोज नहीं हुआ। जब तक दोस्तों ऊपर क्लोज नहीं होता है तब तक आप इसमें जो है पोजीशन इस लेवल पे, यानी जब भी हाई लेवल पे आपको बनाना हो तो वहाँ पे देखिए कुछ तो आपके पास बहाना होना चाहिए। यहाँ पे कभी भी किसी भी शेयर के बारे में मैं बता रहा हूँ, इसलिए बताऊँ जनरली आप जब इन्वेस्ट करने जाए कोई शेयर भाग रहा है तो भागने के पहले एक रीजन ढूंढिएगा, क्या उसने कुछ ऐसा किया है चार्ट पे जिसकी वजह से हम उसमें इन्वेस्ट करें और उसके ऊपर जा सकता है। देखिए चार्ट का सेंटीमेंट होता है, जब चार्ट जो है एक लेवल को ब्रेक करता है तो पब्लिक में ये सेंटीमेंट होता है ये शेयर या इसको तोड़ा है ऊपर जाएगा। देखिए चार्ट या प्राइस अपने आप नहीं भागता, हम और आप मिलके इसको जो है ट्रेड करते हैं। और हम और आप क्या देखते हैं, सभी लोग जो भी ट्रेड करने वाला है उस हाई को रेस्पेक्ट देता है, जब इसको तोड़ता है तो ऑब्वियसली मैक्सिमम पर्सन क्या होता है वहाँ पे बाइंग शुरू करते हैं और उसमें अच्छा खासा रनअप आ जाता है जिसका फायदा मिलता है और फिर उसमें निकलने के भी चांसेस, आपको प्रॉफिट होने के चांसेस हो और आपको ये भी पता होना चाहिए कब निकलना है वहाँ से। तो यहाँ पे घुसना मना था। देखिए इस लेवल पे आप नहीं सकते, क्लोजिंग बेसिस पे आप इसको ऊपर की तरफ क्लोजिंग नहीं हुई, फिर देखिए नीचे की तरफ आया आपको टू, आप देखिए टू एट्टी का फिर लेवल देखने को मिला। अब यहाँ से क्या शुरू होता है, क्या आप पकड़ते हो, देखिए अब यहाँ से यदि आपको खरीदना था या इस लेवल पे आया, इस लेवल को क्लोजिंग है, तो आपको ये दिख रहा था कि अब जो है ये क्लोजिंग यहाँ से जो ऊपर जाना, ये कैंडल बना, तो यहाँ पे क्या कर रहा है, जब ये कैंडल बना तो यहाँ से देखिए अब आपका जो बेस है वो क्या कर रहा है, जो सपोर्ट है वो शिफ्ट हो रहा है। शिफ्ट हो रहा है कहाँ, ऊपर की तरफ। तो इसका मतलब एक जो लेवल है, अब देखिए यहाँ पे आया, हाई को नहीं तोड़ा, तो यहाँ पे आपको नहीं तोड़ लेना है, ऊपर लेना है। और दूसरा आपका ये शिफ्ट यदि इसके नीचे जाता है तो आपको यहाँ से क्या करना है, निकल जाना है।
ठीक, तो ये आपका सपोर्ट एक मिला क्योंकि ऊपर की तरफ बंद हुआ। फिर देखिए आपको सपोर्ट कहाँ मिला, देखिए क्लोजिंग बेसिस पे फिर जो है शिफ्ट हुआ ऊपर की तरफ, फिर यहाँ शिफ्ट हुआ तो आपका यहाँ पे सपोर्ट बना कुछ दिनों से। देखिए अक्टूबर में ये सपोर्ट लेवल था 30298 के आसपास, 294, 298। तो यदि पोजीशन बनाना था तो आप क्या करते, 294 या इस लेवल का जो इस लेवल को तोड़ता है तो क्या करेंगे, आप निकल जाएंगे शॉर्ट टर्म में है तो, और नहीं तो यहाँ पे पोजीशन बनाएंगे और इस लेवल को यदि नीचे जाता है स्टॉप लॉस लगाइए और उसमें बने रहिए। फिर आपको क्या करना है, यदि अब देखना है कि कहाँ पे मुनाफा वसूल करना है तो ऑब्वियसली है जो आप फर्स्ट हाईएस्ट, ये जो हाईएस्ट है या उसके पहले का जो हाई है उस पर एक रखिए, वहाँ पे मुनाफा वसूल कर लिए। या आप देख रहे हैं कि क्लोजिंग बेसिस पे अब क्या हुआ, यहाँ पे क्लोज कर गया, क्लोज करने पर क्या हुआ, यहाँ देखिए ये लेवल और ये जो हाई लेवल था ये दोनों यानी डबल टॉप को जिसने क्रॉस किया है तो डबल टॉप को क्रॉस किया है तो अब क्या होगा दोस्तों, अब एक सेंटीमेंट बनता है कि यहाँ पे नेक्स्ट सेशन में यानी मंडे को ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को ये शेयर ऊपर की तरफ जर्नी दिखा सकता है। और आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, सीधा सीधा है कि आप बहुत ज़्यादा यदि स्टॉप लॉस लेना चाहते हैं तो 311 का स्टॉप लॉस लीजिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए क्लोजिंग जो है स्टार्टिंग पॉइंट यही था, यहाँ देखिए क्लोजिंग यही था, यही क्लोजिंग था, देखिए यहाँ क्लोजिंग मिल रहा है, तो आपका बहुत सारे बहाने हैं और एक चार्ट को पैटर्न को समझने के। तो इस लेवल को यानी 311 को लेवल को या मैक्सिमम 310 के लेवल को तोड़ता है फिर आप निकल जाइए। तो आपका यहाँ से क्या है कि 10-15 रुपये नीचे, 11-12 रुपये नीचे स्टॉप लॉस लगाइए और यहाँ से जो मिलता है यदि इस तरह का चाल आ गया तो आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। और यहाँ पे ज़्यादा नहीं, यदि इसको सीखना है हज़ार दो हज़ार रुपया लगाइए, सीखिए, देखिए क्या होता है। तो ये चीज़ें हैं। और ये सब करने के पहले जो है अपना एक रिसर्च कीजिए और इसकी जिम्मेदारी खुद लीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से यदि इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एडवाइस जरूर जो है आपको कंसल्ट करना चाहिए या अपना खुद कर बात कर ले। इसका जो है अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं इसका फंडामेंटल का, क्योंकि फंडामेंटल भी बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, थोड़ा सा प्राइस क्यों भाग रहा है उसको समझने के लिए। तो यहाँ पर देखिए आरओसी क्या है, टेन है, मैं फिफ्टीन लेके चलता हूँ, यदि फिफ्टीन होता है तो ही मैं इन्वेस्टर, तो यहाँ पर टेक्निकल पॉइंट पे तो मैं चलूँगा, बट अभी इन्वेस्टमेंट पॉइंट से बहाना खोजूंगा कि क्या मैं, मैं पंद्रह खोज रहा हूँ, दस पे क्यों इन्वेस्ट करूँ। आरओई देखिए ये दस के नीचे है, एट पॉइंट टू एट है, जबकि मैं फिफ्टीन खोजता हूँ, मैं मेरा पर्सनल है। आप अपना क्या देखते हैं वो मैं देखता हूँ, फिफ्टीन के ऊपर आरओई होना चाहिए और कम से कम रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड भी फिफ्टीन के ऊपर आसपास हो तो मुझे अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे देखिए प्रॉफिट फोर्टी टू, यहाँ देखिए डेप्थ कितना है फाइव हंड्रेड थर्टी फोर, मतलब इस लेवल पे तो आपको ये दिख रहा है कि इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं बनता है। अब बात कर लेते हैं इसका फाइव ईयर प्रॉफिट ग्रोथ का, माइनस वन पॉइंट एट परसेंट यानी लॉस में। लेकिन अभी तीन साल का देखा जाए तो वहाँ 23.5 परसेंट है, यानी लास्ट थ्री इयर्स में ये अच्छा खासा पॉजिटिव यानी प्रॉफिट ग्रोथ कर रहा है। तो ये एक बहाना बनता है कि यहाँ पे पॉजिटिव है, इसका मतलब प्रॉफिट ग्रोथ आ रहा है, इसलिए ये शेयर जो है चल रहा है। और यहाँ पे देखिए 6.1 परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है, तो प्रॉफिट ग्रोथ पे ठीक ठाक है। अब बात कर लेते हैं कि ये प्रॉफिट ग्रोथ जो हो रहा है, तो यहाँ पे यदि बात करें तो आरओई कब बढ़ेगा। देखिए आरओई इसलिए नहीं बढ़ रहा है क्योंकि आपके पास क्या है, आपकी कमाई है बयालीस हजार की, आपका देनदारी कितनी है, इस पे इंटरेस्ट देंगे पाँच सौ चौंतीस करोड़ का आपके पास डेप्थ है, तो काफी कुछ मुनाफा जो होगा, प्रॉफिट जो होगा वो कहाँ चला जाएगा, यहाँ चला जाएगा। तो रिटर्न ऑन इक्विटी जो है आपका ऑलरेडी क्या होगा, कम हो जाएगा। तो ये वजह है। तो ये जो प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है, यदि ये प्रॉफिट ग्रोथ होता है और इसी तरह से ईपीएस जो ग्रोथ होता है, तो देन हमको लगता है कि आने वाले समय में ये कंपनी इसको मैनेज कर लेगी। तो ये ये सोचना है, दैट्स वाई. तो ये नहीं तो आप ये आरओई और इस पे जो है हम नहीं खरीदते, बट इसका जो ये चीज़ है इस पे, इसके बेसिस पे हम एक चांस ले सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए कि हम एक दो महीना देख सकते हैं। और बात करें टेक्निकल पे, तो टेक्निकल पे स्ट्रिक्टली जो है आप 311 का लगाइए, स्टॉप लगाना चाहिए मेरा मानना है, और यहाँ से बन सकते हैं। तो जो मैंने बताया उसको एक बार ध्यान रखिए, अपना एक रिसर्च कीजिए या अपने फाइनेंशियल एडवाइसर को, कोई भी काम कीजिए, एडवाइस लेके ही काम कीजिए। मेरे कहने या किसी और के कहने पे कोई काम नहीं करना चाहिए। ये वीडियो कैसा लगा वो मुझे बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.